Panchkula नगर निगम शहर के चौकों की ब्यूटिफिकेशन, डंपिंग ग्राउंड, बस क्यू शेल्टरों को तोड़ने और कई मामलों को लेकर चर्चाओं में रह चुका है। इस बार नगर निगम की ओर से शहर से कूड़ा इकट्ठा करने के लिए करीब पचास लाख रुपए की लागत से खरीदी गई उनतीस e-rickshaw का मामला सुर्खियों में है। पंचकूला नगर निगम का ये नया कारनामा सामने आया है। कुछ समय पहले नगर निगम पंचकूला की ओर से पचास लाख रुपए की लागत से खरीदी गई उनतीस e-rickshaw में से तीन को छोड़ बाकी सब कबाड़ बन चुकी है। इस मामले को लेकर नगर निगम के तीन पार्षदों की कमेटी ने जांच रिपोर्ट निगम के मेयर Kulbhushan Goyal को सौंपी है। करीब एक साल पहले खरीदी गई उनतीस e-rickshaw में से केवल तीन e-rickshaw ही सड़क पर दौड़ रही है। बाकी छब्बीस e-रिक्शा रखरखाव के अभाव में कबाड़ में तबदील हो गई हैं।
e-rickshaw का हमारे आने से पहले दो हज़ार अठारह में प्रोजेक्ट आया हुआ था, वो हमारे कुछ ऑफिसर्स की अनगैली की वजह से वो e-rickshaw में दोबारा से बैटरी नहीं रिप्लेस टाइम पर हुई, जिसके कारण e-rickshaw बंद पड़ी हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द उनकी बैटरियाँ ठीक करवा कर उनको चालू कर। जांच कमेटी की जो रिपोर्ट आई थी उसके मुताबिक जो ड्राइवर हमारे लगा था भी ये काम नहीं कर रहे हैं, उनको सबको हमने पहले ही निकाल दिया है। उम्मीद है, क्योंकि हमने प्रपोजल दी है, पिछली मीटिंग में भी हमने पास किया था और ऑफिसर इसके ऊपर बैटरीज जल्द से जल्द खरीदेंगे।
पंचकूला नगर निगम के पिछले कुछ सालों में एक के बाद एक ऐसे कई मामले उजागर हुए हैं। नगर निगम के ऐसे कई कार्यों का ऑडिट करने के लिए अकाउंटेंट जनरल ऑफिस की टीम इन दिनों पंचकूला में अपनी इंटरनल रिपोर्ट तैयार करने में जुटी हुई है, ताकि पता चल सके कि नगर निगम में कितने सरकारी पैसे का दुरुपयोग हुआ है। बता दें कि विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता और मेयर Kulbhushan Goyal की मौजूदगी में हाउस की मीटिंग में ये मुद्दा उठा था कि जब नगर निगम ने उनतीस e-rickshaw खरीदे तो सड़क पर केवल दो या फिर तीन क्यों चल रहे हैं, जिसके बाद तीन पार्षदों की टीम जांच के लिए गठित कर दी गई थी। Bureau report, Punjab Kesari T V.